Welcome to law की दुनिया। तो आज आपको मैं कुछ ऐसे टिप्स देने वाली हूँ जिससे कि आपको बेस्ट lawyer बनने से कोई नहीं रोक सकता। कुछ ऐसे टिप्स मैं आपको दूंगी जिससे कि आपको पता चलेगा कि आपको आर्ग्यूमेंट कैसे करना है कोर्ट में, और जब आप अपनी इंडिपेंडेंट प्रैक्टिस शुरू करेंगे तो ये जो पॉइंट्स है वो आपको ज़रूर याद आएंगे। तो चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं। जब भी आप जज के सामने जाएंगे और पिटीशन पढ़ के जाएंगे तो आपके दिमाग में ये ज़रूर आएगा सवाल कि मैं इनडायरेक्टली केस के बारे में बताऊँ पूरा लॉन्ग सब कुछ डेट वाइज, या फिर मैं डायरेक्टली मुद्दे पर आऊँ। तो इस सवाल का जो है वो ये जवाब है कि जज द जज। मतलब कि जब आप कोर्ट में जाओगे तो आप ऑब्जर्व करो कि जो वो जज है जिसके सामने आपका केस लगना है वो किस तरीके के आर्गूमेंट्स को पसंद करते हैं, क्या वो क्या सुन के उनको गुस्सा आता है और क्या पॉइंट्स वो कंसिडर करते हैं। तो उससे आप जज कर पाओगे जज को कि आपको किस तरीके से अपने केस को प्रेजेंट करना है। जब भी आप अपनी इंटर्नशिप करें या फिर अपनी शुरुआत करें lawyer के करियर की, तो आप जो एडवोकेट है आपके सीनियर एडवोकेट, उनको बहुत ही आराम से और तरीके से चुनें, क्योंकि वही जो है वो आपको समझाएंगे, सिखाएंगे। लेकिन कोई भी lawyer स्पून फीडिंग नहीं करेगा, आपको अपने एफर्ट्स भी बहुत ज़्यादा लगाने पड़ेंगे समझने के लिए कि वो जो lawyer है वो कैसे आर्ग्यूमेंट करते हैं कोर्ट में, वो जो आर्ग्यूमेंट करते हैं वो कैसे करते हैं, और अगर कोई पॉइंट उनके अगेंस्ट जाता है तो वो कैसे उसको मोल्ड करके जवाब देते हैं जज को। लेटेस्ट इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटीज़ और free notes and legal updates मैं डालती रहती हूँ अपने इंस्टा और फेसबुक पे, तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उधर मुझे फॉलो कर लीजिए। जब भी आप जाएं और ये सारी बातें सीखें तो एक नोटबुक ज़रूर बनाइए जिसमें कि आप इम्पॉर्टेंट आर्ग्यूमेंट्स, जो भी आपने ऑब्जर्व किया, इम्पॉर्टेंट जो भी चीज़ें आपको लगती हैं वो उस नोटबुक में ज़रूर लिखिए, ये आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएंगी। सब कुछ करने के बाद मेरी यही राय है कि practice makes a man perfect, इस थ्योरी पे चलिए। तो जब भी आप ये सब चीज़ें सीखें और आप देखें कि lawyer कैसे आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं और जो भी आप ऑब्जर्व करते हैं कोर्ट में वो मिरर के सामने आप प्रैक्टिस करिए। प्रैक्टिस करेंगे तो आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा आर्ग्यूमेंट्स में। लास्टली, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो do subscribe to my channel, share this video and like. And जो लास्ट पॉइंट है वो ये है कि आप कॉन्फिडेंट रहिए, बेशक ही आपको अंदर डर लग रहा हो, अपनी ड्रेसिंग सेंस, अपने वॉकिंग स्टाइल, अपना वे ऑफ टॉकिंग अच्छा रखें और जो है वेल ग्रूम्ड रहें, जो है बिल्कुल पोलाइट आप साउंड करिए, ओवर कॉन्फिडेंट और एग्रेसिव बिल्कुल मत साउंड करिएगा, ये आपको लॉन्ग रन में भी हेल्प करेंगे। तो please do subscribe and share this video and all the best for your career and studies. Thank you.